नमस्ते दोस्तों, मैं Suman sharma आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Suman Education hub में। आज हम डिस्कस करने वाले हैं multiple address with different GST number. Suppose कीजिए अगर आप किसी पार्टी को सेल करते हैं एंड सेम पार्टी का जो फॉर्म है वो पंजाब में भी है एंड दिल्ली में भी है, तो कैसे आपको सेम पार्टी के लिए मल्टीपल Address सेट करना है वो इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। एंड सपोज़ कीजिए आपकी जो ब्रांच है वो ऑल ओवर इंडिया में है, दिल्ली में भी है, महाराष्ट्र में भी है, गुजरात में भी है। तो अगर आपका हेड ऑफिस दिल्ली में है और आप चाहते हैं कि आप अपने हेड ऑफिस से आप अपने बेंगलोर के Address से इनवॉइस रेज करें, तो आप अपने लिए खुद के लिए आपको कैसे Address को सेट करना है, मल्टीपल Address कैसे सेट करना है, वो सारी चीज़ें जो हैं हम इस वीडियो में देखने वाले हैं, इस वीडियो में सीखने वाले हैं। डिटेल में मैं आपको बताने वाली हूँ सो दैट आपको जो मल्टीपल Address से रिलेटेड जो भी कन्फ्यूज़न है वो सारी कन्फ्यूज़न इस वीडियो में क्लियर हो जाएगी। आगे बढ़ने से पहले अगर आप फर्स्ट टाइम मेरी वीडियो को वॉच कर रहे हैं एंड न्यू व्यूवर हैं तो आपको मेरे चैनल को लाइक करना है एंड जितना हो सकता है उतना मेरे चैनल को शेयर कीजिए। वीडियो के राइट हैंड साइड पे आप छोटा सा रेड कलर का सब्सक्राइब बटन देख सकते हैं, उसको प्रेस करके उसको हिट करके मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर दीजिए एंड मुझे सपोर्ट कीजिए। साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा, इससे इन फ्यूचर जो भी वीडियोस मैं अपलोड करूँगी उसकी नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहेगी। Tally से रिलेटेड, अकाउंट से रिलेटेड किसी भी टाइप की कोई भी कंफ्यूजन है आप मुझे कमेंट्स कर सकते हैं। डेफिनेटली मैं इसका सोल्यूशन एंड रिप्लाई आपको दूंगी। थोड़ा सा डिले हो सकता है बट डेफिनेटली मैं ट्राई करूंगी कि जितना जल्द से जल्द हो सके मैं आपके कमेंट्स का रिप्लाई कर सकूं। तो चलिए देखते हैं कैसे हम Tally में multiple address with different GST set करेंगे। गेटवे ऑफ Tally से आप एल्ट एफ थ्री कीजिए, कंपनी इंफॉर्मेशन में क्लिक करना है, देन क्रिएट कंपनी करना है। मैंने ऑलरेडी क्रिएट किया है तो मैं आपको शो करती हूँ। मेलिंग नेम में आपका कंपनी का नेम आ जाएगा। Address में आपको यहाँ पे Address टाइप करना है, जो भी आपकी कंपनी का Address है, हमारी दिल्ली की कंपनी है। एंड उसके बाद देखिए कंट्री आपको सेलेक्ट करना है, इंडिया कंट्री है। स्टेट में दिल्ली आ जाएगा एंड पिन कोड नंबर आप डाल दीजिए, फ़ोन नंबर, मोबाइल नंबर, सारी डिटेल फिल आउट करके आप इस टाइप से कंपनी क्रिएट कर देंगे। एंड कंपनी क्रिएट करने के बाद आपको क्या करना है, अगेन आपको गेटवे ऑफ Tally से एफ इलेवन प्रेस करना है एंड स्टैचुरी एंड टैक्सेशन के अंडर में आना है। सेट GST डिटेल जो है उसको आपको यस प्रेस करके सारी डिटेल यहाँ पे फिल आउट करनी है। वन बाय वन सारी डिटेल आप यहाँ पे फिल आउट कर दीजिए। इस डिटेल को फिल आउट करने के बाद इस स्क्रीन को आपको एक्सेप्ट करना है। अगेन आप यहाँ पे एंटर प्रेस करते हुए इस स्क्रीन को एक्सेप्ट कर लेंगे। तो स्टैचुरी एंड टैक्सेशन का हमने सेटिंग कर लिया है। एंड उसके बाद देखिए आपको क्या करना है, अगेन एफ इलेवन प्रेस करना है। यहाँ पे देखिए सबसे नीचे अदर्स फीचर में आपको शो होगा Maintain multiple mailing details for company and ledger, इस ऑप्शन को आपको यस करना है। And set alter company mailing details, इस ऑप्शन को भी आप यस प्रेस करेंगे। जैसे ही आप यस प्रेस करेंगे आपके पास देखिए ये ऑप्शन शो हो जाएगा जिसमें कि प्राइमरी शो हो रहा है, जो हमने कंपनी क्रिएट करते समय जो एड्रेस फिल आउट किया था वो एड्रेस आपको यहाँ पे शो होगा। ये आपका एग्जिस्टिंग एड्रेस है जो आपने कंपनी क्रिएट करते समय एड्रेस फिल आउट किया था दिल्ली वाला वो है। इसके बाद देखिए सेकंड आपको पूछेगा तो यहाँ पे आपको क्या करना है, सेकंड जो आपको एड्रेस रखना है उसका स्टेट का नाम यहाँ पे डाल दीजिए। एंड अगेन आपको मेलिंग नेम में सेम कंपनी का नेम रखना है जो आपने कंपनी क्रिएट करते समय रखा था। एड्रेस आप यहाँ पे डाल दीजिए, पंजाब वाला एड्रेस हम यहाँ पे फिल आउट कर लेंगे। Then pin code number and mobile number सारी डिटेल आप यहाँ पे फिल आउट कर लेंगे। जीएसटी नंबर सारा कुछ आप यहाँ पे फिल आउट कर लेंगे। तो इस तरीके से हमने अपने कंपनी के लिए दो एड्रेस फिल आउट किया है। तो चलिए हम उस पार्टी का लेजर क्रिएट कर लेते हैं। सपोज़ कीजिए आपको सेल वाली पार्टी के लिए सेट करना है मल्टीपल एड्रेस, तो उसको कैसे करना है, क्रिएट पे जाएंगे। अब यहाँ पे हम क्रिएट कर रहे हैं राम ट्रेडिंग कंपनी का लेजर जिसको हम सेल करते हैं। अंडर ये हमारे सन्ड्री डेटर्स के आएगा क्योंकि हम इसको सेल करते हैं, तो जिसको हम सेल करते हैं उसको सन्ड्री डेटर्स के अंडर में रखते हैं। अब यहाँ पे अब देखिए आपको यहाँ पे एड्रेस का ऑप्शन शो होगा, तो यहाँ पे आपको पार्टी का एड्रेस फिल आउट करना है। सपोज़ कीजिए सेम पार्टी का दो जगह रजिस्ट्रेशन है, दो स्टेट में रजिस्ट्रेशन है, एक यूपी में है एंड एक पंजाब में है, तो एक एड्रेस हम यहाँ पे फिल आउट कर लेंगे। या आप यूपी का कर लीजिए या फिर आप पंजाब का कर लीजिए। फिर आगे हम चल के देखेंगे कि कैसे हमको सेम पार्टी के लिए मल्टीपल एड्रेस कैसे सेट करना है। यहाँ पे स्टेट आप चूज़ कर लीजिए उत्तर प्रदेश। एंड देखिए यहीं पे रहते हुए आपको एफ ट्वेल्व प्रेस करना है। कॉन्फ़िगर करेंगे हम, जो डिटेल में हमें एड्रेस चाहिए उसके लिए हमें कॉन्फ़िगर करना होगा। यहाँ पे देखिए आपको प्रोवाइड एड्रेस फॉर लेजर, इसको आपको यस करना है। एंड उसके बाद देखिए आपको शो होगा use address for maintain account, इसको भी यस कर लीजिए। प्रोवाइड कॉन्टैक्ट डिटेल यस कर लीजिए। प्रोवाइड मल्टीपल एड्रेस, इस ऑप्शन को आप यस करेंगे। अगर आप इस ऑप्शन को यस नहीं करेंगे तो आप मल्टीपल एड्रेस जो है वो मेंटेन नहीं कर पाएंगे, इसलिए ये मेन ऑप्शन है, इसको आपको यस रखना है। एंड उसके बाद देखिए आपने जब एफ ट्वेल्व प्रेस करके कॉन्फ़िगर किया था तो सारी जो एड्रेस की डिटेल है सारे ऑप्शन यहाँ पे इनेबल हो गए हैं, सारे ऑप्शंस आपको यहाँ पे दिख रहे हैं। कॉन्टैक्ट पर्सन का नेम डाल दीजिए, phone number, mobile number, email and अगर आपके कंपनी की वेबसाइट है तो आप अपनी वेबसाइट भी यहाँ पे फिल आउट कर सकते हैं। तो ये सारा जो एड्रेस है ये डिटेल में शो होगा, सारा आप फिल आउट कर लीजिए। एंड उसके बाद देखिए नेक्स्ट ऑप्शन आपको शो होगा set alter multiple mailing detail, इस ऑप्शन को आपको यस करना है। जैसे ही आप यस प्रेस करेंगे, यस प्रेस करते ही कुछ इस टाइप का डायलॉग बॉक्स आपके सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आप राम ट्रेडिंग कंपनी के लिए मल्टीपल एड्रेस जो है वो सेट कर सकते हैं। सपोज़ कीजिए राम ट्रेडिंग कंपनी की दो तीन फॉर्म है इंडिया में, अलग-अलग डिफरेंट डिफरेंट स्टेट में, तो आप कर सकते हैं। दिल्ली में है तो आप यहाँ पे दिल्ली टाइप जैसे ही करेंगे आपको देखिए कुछ इस टाइप का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। अब देखिए एड्रेस में आपको टाइप करना है। सपोज़ कीजिए राम ट्रेडिंग कंपनी का यूपी में एंड दिल्ली में दो जगह फॉर्म है, तो हमने यूपी का तो हम सेट कर चुके हैं, अभी कर रहे हैं। एंड दिल्ली का हमें यहाँ पे करना है, सारी डिटेल आपको यहाँ पे फिल आउट करनी है। कंट्री कर लीजिए, स्टेट आप चूज़ कर लेंगे, pin code and contact person name, phone number, अगर फैक्स नंबर है तो फैक्स नंबर डाल दीजिए, ईमेल। एंड उसके बाद देखिए नीचे आपको सबसे नीचे आना है, जीएसटी नंबर जो है वो जीएसटी नंबर आप फिल आउट कर लेंगे। दिल्ली का आपको जीएसटी नंबर फिल करना है सेम पार्टी के लिए। एंटर प्रेस करके आप नीचे आ जाइए। एंटर प्रेस करके आपको जीएसटी नंबर यहाँ फिल आउट करना है। तो इस टाइप से देखिए हमने इस पार्टी के लिए जब हम लेजर क्रिएट करते हैं उसी टाइम आपको क्या करना है, लेजर क्रिएट करते समय एफ ट्वेल्व प्रेस करके कॉन्फ़िगर करना है, जहाँ पे आपको शो होगा मल्टीपल एड्रेस डिटेल, उसको आपको यस करना है। एंड फिर आप मल्टीपल एड्रेस को मेंटेन कर सकते हैं। एंड उसके बाद देखिए एंटर प्रेस करके आपको यहाँ पे जीएसटी नंबर यहाँ पे ऑप्शन शो हो रहा है। यहाँ पे आपको पार्टी का जीएसटी यूपी के लिए जो जीएसटी नंबर है वो फिल आउट करना है। देखिए हमने जो मल्टीपल एड्रेस में ये दिल्ली वाला जो है, दिल्ली का हमने यहाँ पे जीएसटी नंबर जो है फिल आउट किया है मल्टीपल एड्रेस में। अब यहाँ पे जो हम जीएसटी नंबर फिल आउट करेंगे राम ट्रेडिंग कंपनी के लिए, हम यहाँ पे लेजर क्रिएट कर रहे हैं उत्तर प्रदेश के लिए, तो यहाँ पे हमें यूपी वाला जो है वो जीएसटी नंबर फिल आउट करना है। जीएसटी नंबर फिल आउट करके आप इस लेजर को एक्सेप्ट कर लेंगे। तो अभी हमने यहाँ पे देखा कि कैसे आपको जो आप सेल वाली पार्टी के लेजर के अंडर में कैसे आप मल्टीपल एड्रेस को सेट करेंगे, इस टाइप से आपको किसी भी लेजर में आप सेट कर सकते हैं। अब चलिए एक एंट्री करके हम देख लेते हैं प्रिंट आउट इसका कैसे शो होगा। तो गेटवे ऑफ टैली से वी प्रेस करेंगे एंड सेल वाला वाउचर जो है वो सेलेक्ट कर लेंगे। डेट आप यहाँ से चूज़ कर लीजिए जिस भी डेट में आप इनवाइस बना रहे हैं। पार्टी हमें देखिए राम ट्रेडिंग कंपनी जो है वो चूज़ कर लेनी है। अब देखिए एंटर प्रेस करेंगे, बायर्स नेम आपको राम ट्रेडिंग कंपनी शो हो रहा है। उसके नीचे देखिए एड्रेस टाइप में प्राइमरी शो हो रहा है। प्राइमरी मीन्स वो होता है, अगर आप प्राइमरी चूज़ करेंगे तो आपको देखिए जो आपने लेजर में क्रिएट किया है उत्तर प्रदेश वो वाला एड्रेस पिक करेगा। अब यहाँ पे देखिए उत्तर प्रदेश से इसलिए हम सेल आईजीएसटी करेंगे। यहाँ पे आइटम चूज़ कर लेते हैं। आइटम चूज़ करने के बाद इस पार्टी पे हम टैक्स अप्लाई करेंगे। इंटर स्टेट की पार्टी है इसलिए हम इस पर आईजीएसटी अप्लाई करेंगे एंड इस इनवाइस को हम एक्सेप्ट कर लेते हैं। एक्सेप्ट करने के बाद मैं आपको शो करती हूँ कि इसका प्रिंट कैसा शो होगा। तो देखिए जैसे ही आप प्रिंट पे क्लिक करेंगे, जूम करके मैं आपको शो करती हूँ। देखिए हमारी जो कंपनी थी सुमन ट्रेडिंग कंपनी हमने क्रिएट की थी जो कि दिल्ली की थी एंड राम ट्रेडिंग कंपनी को हमने इनवाइस किया है। हमने देखिए एड्रेस टाइप में प्राइमरी चूज़ किया था इसलिए यहाँ पे उत्तर प्रदेश यहाँ पे वो वाला एड्रेस उसने पिक किया है जो हमने लेजर क्रिएट करते समय डाला था वो एड्रेस यहाँ पे पिक कर रहा है। सो इस टाइप से अगर आप इनवाइस बनाते हैं और जहाँ पे एड्रेस का ऑप्शन शो होता है वहाँ पे आप प्राइमरी चूज़ करते हैं तो वो एड्रेस पिक करता है जो आपने लेजर क्रिएट करते समय वहाँ पे डाला था। अब देखिए नेक्स्ट इनवाइस क्रिएट करके मैं आपको बताती हूँ उसका इम्पैक्ट क्या होता है। सेम पार्टी हमें चूज़ करना है, Ram trading company. Ram trading company का देखिए एड्रेस टाइप पे जैसे आप आएंगे यहाँ पे आपको list of address type show हो रहा है प्राइमरी एंड दिल्ली। अगर आप प्राइमरी चूज़ करते हैं तो यहाँ पे जो लेजर है उत्तर प्रदेश एड्रेस शो हो रहा है वो शो होगा। अगर आपको पार्टी कहती है कि मैं दिल्ली वाले एड्रेस पे इनवाइस कीजिए तो दिल्ली वाला आपको चूज़ करना है। दिल्ली वाला चूज़ करते ही दिल्ली वाला आप चूज़ करेंगे तो देखिए यहाँ पे दिल्ली का एड्रेस पिक करेगा। अब यहाँ पे हमें लोकल लगाना है, सेल लोकल का हम जो लेजर है वो चूज़ करेंगे क्योंकि हम लोकल पार्टी के लिए बना रहे हैं। यहाँ पे आइटम चूज़ कर लीजिए। आइटम चूज़ करने के बाद देखिए आप यहाँ पे C G S T and S G S T apply करेंगे क्योंकि लोकल में हम सेल कर रहे हैं। सेम पार्टी का देखिए हमने पहले उत्तर प्रदेश में किया और अब हमने यहाँ पे एड्रेस चेंज करके दिल्ली में किया। अब चलिए देखते हैं जो हमने एड्रेस चेंज किया था उसका इम्पैक्ट क्या शो होता है प्रिंट पे। तो सेम इनवाइस ओपन कर लेंगे जो हमने जस्ट अभी बनाया था। यहाँ पे देखिए प्रिंट पे क्लिक कर दूँगी मैं एंड आपको शो करूँगी कि क्या इम्पैक्ट हुआ है उसका। जूम कर लेते हैं। देखिए सुमन ट्रेडिंग कंपनी हमने जो लेजर क्रिएट किया था वो दिल्ली का ही है एंड राम ट्रेडिंग कंपनी देखिए दिल्ली का एड्रेस यहाँ पे शो हो रहा है। पहले यहाँ पे उत्तर प्रदेश का एड्रेस शो हो रहा था क्योंकि हमने जो एड्रेस डिटेल में प्राइमरी चूज़ किया था एंड अब हमने एड्रेस डिटेल में दिल्ली स्टेट चूज़ किया है, इसलिए दिल्ली का जो है एड्रेस पिक कर रहा है। तो इस टाइप से पार्टी की आपकी आ, कितनी भी फॉर्म हो, कितना भी एड्रेस हो, आप इस टाइप से मल्टीपल एड्रेस में जाके सेट कर सकते हैं। उसका एड्रेस आप सेट कर लीजिए। एंड जब आप इनवॉइस बनाते हैं उस टाइम आपको ध्यान रखना है, वहाँ पे आपको एड्रेस वाला डिटेल जो है वहाँ पे आपको चूज़ करना है कि पार्टी किस एड्रेस पे आपसे इनवॉइस बनवाना चाहती है। अब चलिए, अब हमने ये देख लिया वो टर्म एंड कंडीशन जहाँ पे हमें पार्टी का मल्टीपल एड्रेस सेट करना होता है। अब सपोज़ कीजिए आप अपनी कंपनी का जो एड्रेस है वो चेंज करना चाहते हैं, जो हमने देखिए सुमन ट्रेडिंग कंपनी का जो लेजर क्रिएट किया था अपनी फर्म का, आप उसको भी चेंज कर सकते हैं। जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था, अगर सपोज़ कीजिए आपका हेड ऑफिस दिल्ली में है एंड आपके ब्रांच ऑल ओवर इंडिया में है, तो आप कैसे अपना भी एड्रेस चेंज कर सकते हैं। एल्ट पी प्रेस कीजिए, उसके बाद आपको एल्ट टी प्रेस करना है। राइट हैंड साइड पे आपको टाइटल का ऑप्शन शो हो रहा है, उस पर भी आप क्लिक कर सकते हैं। एंड यहाँ पे देखिए आपको एडिशनल इंफॉर्मेशन शो हो रहा है। Print with company name yes कर दीजिए, प्रिंट विथ कंपनी यस कर दीजिए। एंड देखिए मेन ऑप्शन यहाँ पे कंपनी एड्रेस इन प्रिंट, ये मेन ऑप्शन है। लिस्ट ऑफ एड्रेस टाइप आपको शो होगा प्राइमरी एंड पंजाब। देखिए प्राइमरी आप अगर करेंगे तो आपका जो दिल्ली का एड्रेस आपने जो कंपनी क्रिएट करते समय किया था वो एड्रेस पिक करेगा। एंड अगर आप पंजाब से आप बिलिंग करना चाहते हैं अपने पंजाब के फॉर्म से तो पंजाब आप चूज़ कर लीजिए। पंजाब चूज़ करने के बाद देखिए प्रिंट पे मैं आपको शो करती हूँ।
अब देखिए यहाँ पे आपको Suman ट्रेडिंग कंपनी के लिए पंजाब का एड्रेस शो हो रहा है। पहले यहाँ पे दिल्ली वाला एड्रेस शो हो रहा था, हमने वहाँ पे चेंजेस नहीं किया था। अब जैसे हमने पंजाब का चेंज किया तो यहाँ पे पंजाब का शो हो रहा है। तो अगर आप चाहें अपने हेड ऑफिस से अपने अदर स्टेट का एड्रेस चेंज करके इनवॉइस वहाँ से बना सकते हैं। इस टाइप से आप अपनी कंपनी का भी चेंज कर सकते हैं एड्रेस, मल्टीपल एड्रेस मेंटेन कर सकते हैं एंड अपने पार्टी का भी मेंटेन कर सकते हैं। सपोज़ कीजिए आपको चेंज करना है, आपकी जो ब्रांच है वो ऑल ओवर इंडिया में है और आप सारे ब्रांच के लिए एड्रेस सेट करना चाहते हैं तो एफ इलेवन प्रेस कीजिए। एफ इलेवन प्रेस करने के बाद आपको सिंपली क्या करना है, अकाउंटिंग फीचर्स पे क्लिक करना है एंड देखिए नीचे आपको एक ऑप्शन शो होगा set alter company mailing details, इसको आप यस कर लीजिए। यस प्रेस करने के बाद देखिए आपको यहाँ पे प्राइमरी शो होगा, जो हमने कंपनी क्रिएट करते समय जो एड्रेस डाला था वो प्राइमरी में शो होता है। एंड नेक्स्ट हमने देखिए पंजाब के लिए जो है एड्रेस सेट किया था अपने पंजाब ब्रांच के लिए। अब अगर और आप चाहते हैं और भी अपने ब्रांचेस के एड्रेस यहाँ पे सेट करना चाहते हैं, सपोज़ कीजिए हरियाणा ब्रांच का आप यहाँ पे एड्रेस सेट करना चाहते हैं तो स्टेट नेम टाइप करने के बाद आपको यहाँ पे देखिए मेलिंग नेम में सेम नाम रखना है, अपने फर्म का सेम नाम रखना है। एंड एड्रेस में आपको क्या करना है, अपने हरियाणा ब्रांच का जो आपका एड्रेस है वो आप यहाँ पे फिल आउट कर लेंगे। डिटेल में फिल आउट कर लीजिए एंड उसके बाद पिन कोड करना है, फ़ोन नंबर करना है एंड देन मोबाइल नंबर करना है। आपको यहाँ पे फैक्स नंबर है तो फैक्स नंबर कर लीजिए, ईमेल आईडी है तो ईमेल आईडी कर लीजिए, वेबसाइट है तो वेबसाइट सारी डिटेल आप यहाँ फिल आउट कर लीजिए। तो देखिए हमने यहाँ पे अपने हरियाणा ब्रांच का एड्रेस सेट कर लिया है। आप इस टाइप से वन बाय वन जितने भी ब्रांच है सारे ब्रांच के एड्रेस सेट कर सकते हैं। तो अब देखिए नेक्स्ट हम अपने महाराष्ट्र ब्रांच का एड्रेस सेट करना चाहते हैं। मेलिंग नेम में सेम आपको अपनी फर्म का नाम रखना है। एड्रेस में अब आपको यहाँ पे महाराष्ट्र ब्रांच का जो एड्रेस है वो आप यहाँ पे फिल आउट कर लीजिए। सारी डिटेल जो है आप यहाँ पे फिल आउट कर सकते हैं। Pin code number, phone number, mobile number, fax number, email ID and website. अब देखिए इस टाइप से हमने यहाँ पे महाराष्ट्र, अपनी महाराष्ट्र ब्रांच के लिए जो एड्रेस है वो सेट कर लिया है। आपके जितने भी स्टेट में ब्रांच हैं उन सारे स्टेट का जो है आप एड्रेस यहाँ पे सेट कर सकते हैं। तो इस टाइप से अब मैं आपको शो करती हूँ कि कैसे आप इन सारे एड्रेसेस को कैसे चेंज कर सकते हैं। चलिए कोई भी एक वाउचर ओपन कर लेते हैं अपने सेल का। अब देखिए सपोज़ कीजिए अगर आपको अपने जो आपने प्राइमरी एड्रेस पे बनाया था वहाँ पे आप चेंज करना चाहते हैं तो आप चेंज कर सकते हैं। एल्ट पी करेंगे, देन एल्ट टी करेंगे एंड देखिए कंपनी एड्रेस इन प्रिंट, तो यहाँ पे देखिए सारे ब्रांच आपको शो होंगे। लिस्ट ऑफ एड्रेस टाइप, तो यहाँ पे जिस भी ब्रांच का आपको एड्रेस चूज़ करना है कर सकते हैं। सपोज़ कीजिए आपको महाराष्ट्र से बिलिंग करनी है तो महाराष्ट्र चूज़ कर लीजिए एंड प्रिंट पे क्लिक कीजिए। मैं आपको जूम करके शो करती हूँ। देखिए Suman ट्रेडिंग कंपनी में आपको नीचे यहाँ पे महाराष्ट्र का एड्रेस शो हो रहा है क्योंकि हमने महाराष्ट्र का एड्रेस वहाँ पे सेट किया है।
तो इस टाइप से अगर आप अपने खुद के कंपनी का जो मल्टीपल Address है वो मेंटेन करना चाहते हैं ब्रांच वाइज तो आप कर सकते हैं, या फिर अगर आप अपने पार्टी का multiple address with different GST number maintain करना चाहते हैं तो उसको भी आप मेंटेन कर सकते हैं। इस टाइप से आपको करना है, जैसे मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप यहाँ पे बताया है, स्टेप बाय स्टेप जैसे बताया है उस टाइप से आपको फॉलो करना है। यहाँ पे प्रिंट पे जाना है एंड then एल्ट पी के बाद आपको एल्ट टी करना है, या फिर राइट हैंड साइड पे ग्रीन कलर का टैग शो होगा, वहाँ पे टाइटल का ऑप्शन मिलेगा, वहाँ पे आप क्लिक कीजिए एंड देन अपने अकॉर्डिंग आप अपने ब्रांच का Address चूज़ कर लीजिए। तो वही Address आपको पिक करेगा इनवॉइस में, जिस ब्रांच का आप इनवॉइस रखना चाहते हैं। अब देखिए चेंज करके मैं शो कर रही हूँ सारे ब्रांचेस का वन बाय वन। प्राइमरी जैसे ही आप चूज़ करेंगे, अगर आप नहीं चाहते किसी और Address अपने हेड ऑफिस से इनवॉइस करना चाहते हैं तो आप प्राइमरी चूज़ कर लीजिए। देखिए जो आपने कंपनी क्रिएट की थी स्टार्टिंग में दिल्ली Address पे, वो Address आपको यहाँ पे प्राइमरी Address में शो होगा। तो इस टाइप से आप चेंज कर सकते हैं खुद के कंपनी के लिए या फिर अपने पार्टीज के कंपनी के लिए multiple address with different GST।
Description box को चेकआउट करना ना भूलिएगा, वहाँ मैं अपने अकाउंट से रिलेटेड, Tally से रिलेटेड जो भी वीडियोस बनाती हूँ उन सारे वीडियोस के लिंक वहाँ प्रोवाइड कर दूँगी। अगर आप चाहें तो उन सारे वीडियोस को वॉच आउट कर सकते हैं। Tally से रिलेटेड, अकाउंट से रिलेटेड छोटे से छोटे एंड बड़े से बड़े टॉपिक्स को मैंने कवर करने की कोशिश की है, स्टिल मैं कर रही हूँ एंड इन फ्यूचर में भी मैं करती रहूँगी। आई विश ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही है। अगर हेल्पफुल रही है तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल मत जाइएगा। Thank you.